नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है because friends आज की ये लेटेस्ट भर्ती North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy department के अंदर आ चुकी है, जो कि आपके लिए बिल्कुल सरकारी नौकरी है और यहाँ पर आपका सिलेक्शन दोस्तों बिना किसी एग्जाम के होने वाला है, यानी आपका सिलेक्शन डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर होगा। और सैलरी आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी बीस हजार प्लस रुपए आपकी जो सैलरी रहने वाली है। यानी दोस्तों अगर आप 18 से लेकर 45 साल तक हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों आप सभी के लिए काफ़ी हैंडसम जॉब रहने वाली है। यहाँ पर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी आ चुकी है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की आ चुकी है, हिंदी ट्रांसलेटर की आ चुकी है। ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर काफ़ी बम्पर वैकेंसियाँ आ चुकी है जो एक से बढ़कर एक आप सभी के लिए रहने वाली है। सो दोस्तों अपन स्टेप बाय स्टेप संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं। सो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा और अगर आप ऐसे ही रोजाना सरकारी गवर्नमेंट नौकरी के अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो दोस्तों आप देख सकते हैं यह भर्ती आपकी होम्योपैथी डिपार्टमेंट के अंदर एक औषधालय में आ चुकी है, जो आपका नंबर एक पे वैकेंसी रहने वाली है ऑफिस असिस्टेंट की, जिसकी दोस्तों दो वैकेंसी आ चुकी है और आपसे यहाँ पे ग्रेजुएशन मांगा गया, साथ साथ आपको जो कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। सो दोस्तों इसमें इस फील्ड के अंदर आपसे तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आपने किसी भी ऑफिस में, चाहे सरकारी हो चाहे प्राइवेट, आपने दो तीन साल काम कर रखा है तो दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सो आपकी सैलरी बाईस हजार नौ सौ छह रुपये पर मंथ रहने वाली है और आपको अलग से यहाँ पे काफी सारे जो है रेम्यूनरेशन वगैरह मिलने वाले हैं आपकी जॉब के अकॉर्डिंग। सो दोस्तों नंबर दो पे आपकी वैकेंसी है डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी डीईओ की, जिसमें आपकी छह वैकेंसी आ चुकी है और डिग्री के साथ साथ आपसे एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया। सैलरी भी आपकी इक्कीस हजार चौंतीस रुपये रहने वाली है और आप 18 से लेके 45 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। सो नंबर थर्ड पे आपकी वैकेंसी हिंदी ट्रांसलेटर की या हिंदी टाइपिस्ट की, जिसमें दोस्तों आपसे डिग्री मांगी गई है और हिंदी और अंग्रेजी का नॉर्मली आपको जो है नॉलेज होना चाहिए, टाइपिंग आपको आनी चाहिए और तीन साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। सो दोस्तों इसमें जरूरी नहीं है कि आपसे जो है एक्सपीरियंस ही मांगा गया, आप ऐसे ही लगा सकते हैं, किसी भी सरकारी या प्राइवेट स्कूल से भी आप लिखवा सकते हैं दो तीन साल का और आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो बाईस हजार नौ सौ छह रुपये आपकी सैलरी रहेगी। सो दोस्तों यहां पर ये बिल्कुल सीधी भर्ती है, आपके लिए कोई भी किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होगा, आपको सीधा डायरेक्ट यहाँ पे अप्लाई करना है और सीधा आपका सिलेक्शन होगा इंटरव्यू के आधार पर। <coughs> सो नंबर फोर पे आपकी वैकेंसी कंप्यूटर इंजीनियर की, जिसमें आपसे डिग्री मांगी गई कंप्यूटर इंजीनियरिंग के अंदर या IT cell से अगर आप बिलोंग करते हैं तो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक साल का आपका इस फील्ड के अंदर एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी आपकी सेम रहेगी, काफी हैंडसम यहाँ पर रहने वाली है।
सो दोस्तों अब नंबर फाइव पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी जो है टेक्नीशियन की वैकेंसी है, सिक्स पे अटेंडेंट की वैकेंसी है और सेवन पे अटेंडेंट यहाँ पे जो मेल, इसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है दोस्तों। इसमें चार वैकेंसी केवल फीमेल के लिए, जिसमें आपसे नॉर्मली यहाँ पे एच एस एल सी यानी आपका जो है यहाँ का जो मेघालय का आपके कोई कोई क्वालिफिकेशन वगैरह है, अगर आपके ने कोई अगर दसवीं बारहवीं पास कर रखे तो दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों अब आप देख सकते हैं अटेंडेंट है, हेल्पर की वैकेंसी है। सो ये भर्ती आठवीं पास है और ये दोस्तों यहाँ पे जो है दसवीं पास रखी गई है। सैलरी आपकी कम से कम सोलह हज़ार सात सौ चौदह रुपये जो हेल्पर के लिए और अटेंडेंट के लिए रहने वाली है। बाकी दोस्तों आपकी सैलरी काफ़ी यहाँ पे जो है ज़्यादा रहने वाली है। <coughs> सो, आपका बात की जाए मोड ऑफ सिलेक्शन की, सो दोस्तों आपका सिलेक्शन इंटरव्यू के आधार पर होगा। किस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करते हैं उसकी आप देख सकते हैं। ऑफिस अटेंडेंट का इंटरव्यू नौ तारीख को रहने वाला है, नौ जनवरी दो हज़ार तेईस को। डीओ के इंटरव्यू नौ एक दो हज़ार तेईस को। सो इन चार भर्तियों को दोस्तों नौ तारीख को इंटरव्यू रहने वाले हैं। बाकी इन चार भर्तियों को जो है दस तारीख को इंटरव्यू रहने वाले हैं। सो आप जरूर जाइएगा। अब आपको बता दूं एड्रेस कहाँ का है, सो वो भी आप देख सकते हैं, NEIAH। यहाँ पे जो है इनका जो शिलोंग का जो मेघालय शिलोंग में जो है एड्रेस है वहां पे आपको दोस्तों अप्लाई करना है। सो दोस्तों अगर आपको जॉब मिल रही है इस दौर में तो आपको इस्लामाबाद लाहौर भी नहीं छोड़ना चाहिए, आपको सभी जगह अप्लाई करना चाहिए और सभी जगह दोस्तों जाना चाहिए। कम से कम आपको जो है इसमें जो है जॉब प्रोवाइड करवाई जा सकती है इन डिपार्टमेंट की ओर से। सो ये आपका पिन कोड नंबर है मेघालय में दोस्तों आपको अप्लाई करना है। सो आप वहां पे जा सकते हैं। ये आपका ऑफिशियल जो फॉर्म रहेगा वो रहेगा। सो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है अप्लाई करते टाइम कोई भी फॉर्म फीस नहीं देनी है। <coughs> सो आप देख सकते हैं आपका नाम होगा, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करते हैं, आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर जो ऊपर देखा है इन्होंने, आपका एक फोटो हो जाएगा यहाँ पे जो पासपोर्ट साइज का। और सो दोस्तों आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल करके और इनके इस एड्रेस पे भेज देना है, या आप साथ में भी लेके जा सकते हैं इसको जो है नौ या दस तारीख को। सो दोस्तों आप जरूर जाइएगा। और अगर आप ऐसे ही रोजाना सरकारी या प्राइवेट गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। और आज के लिए धन्यवाद।